Dear students, platform of learning YouTube channel पर हम इस वीडियो में 9th क्लास की इंग्लिश सब्जेक्ट की वर्कशीट नंबर 29 को Solution के साथ एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वर्कशीट नंबर 29, राइटिंग स्टोरी। यहाँ पर हम देखेंगे कि किस तरह से स्टोरी लिखी जाती है। Dear students, we have learned how to describe people and how to describe place. अभी तक हमने पहली वर्कशीट में सीखा था कि किस तरह से पीपल को डिस्क्राइब किया जाता है और किस तरह से किसी प्लेस को डिस्क्राइब करते हैं। दोनों को डिस्क्राइब करने के लिए हम अलग-अलग तरह के वर्ड्स यूज़ करते हैं। Now we will explore how to write stories. अब यहाँ पर हम देखेंगे, सीखेंगे कि स्टोरीज किस तरह से लिखी जाती हैं, कहानियाँ किस तरह से लिखी जाती हैं। तो देखिए, let us look at the elements in a story. एक स्टोरी में हम किस किस तरह के एलिमेंट्स को यूज़ करते हैं। स्टोरी एलिमेंट्स, the pieces और पार्ट्स that make a story. छोटे छोटे पार्ट्स, छोटे छोटे पीस मिलकर स्टोरी बनाते हैं। स्टोरी बनाने के लिए हर एक उसका पार्ट, हर एक उसका पीस इंपॉर्टेंट होता है। Every piece is important to complete the puzzle. देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपके पास एक पजल दी गई है। अगर आपको इस पजल को कंप्लीट करना है तो आपके इसके हर, आपको इसके हर एक पार्ट को लगाना पड़ेगा। यदि इसमें से कोई भी एक पार्ट मिस हो जाएगा, मान लो ये वाला पार्ट यहाँ से मिस है, तो आपकी यह पजल कंप्लीट नहीं हो सकती। तो यही कहा गया है कि किसी भी स्टोरी को कंप्लीट करने के लिए हमें उसके पार्ट की, हमें उसके हर एक पीस की इंपॉर्टेंट होती है, ज़रूरत होती है। तो देखिए क्या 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 है स्टोरी के पार्ट्स। नंबर फर्स्ट है करेक्टर, द पीपल और animals that are important to the story. Story कहानी जो है वो करेक्टर्स के ऊपर लिखी जाती है। जैसे कोई राजा का करेक्टर प्ले करता है, कोई प्रिंस का करेक्टर प्ले करता है, कोई पंडित का करेक्टर प्ले करता है, इस तरह से। तो करेक्टर का मतलब है वह कोई भी पीपल या एनिमल जिनके ऊपर हम स्टोरी लिख रहे हैं। तो करेक्टर किसी भी स्टोरी का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। नेक्स्ट है settings, the time and location where a story take place. Settings कि उसकी सेटिंग कहाँ पर की गई है, किस टाइम की गई है, किस लोकेशन पर की गई है। तो स्टोरी का यह भी एक इम्पोर्टेंट पार्ट होता है कि हम किस टाइम पर, किस लोकेशन पर स्टोरी को आ, मतलब प्ले कर रहे हैं। नेक्स्ट है की इवेंट्स, द इम्पोर्टेंट इवेंट्स और actions that occur during the story. ऐसे कौन कौन से इवेंट्स हैं, कौन कौन से एक्शंस हैं जो स्टोरी के टाइम पर लिए गए हैं। की इवेंट्स मतलब जो एज ए की की तरह काम करते हैं। नेक्स्ट है प्रॉब्लम, द मेन स्ट्रगल और conflict that the main character faces. Story में जो हमारे करेक्टर्स हैं वह कौन सी स्ट्रगल फेस कर रहे हैं, कौन सा कन्फ्लिक्ट फेस कर रहे हैं, कौन सी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। तो हमारी स्टोरी की प्रॉब्लम्स क्या हैं।
नेक्स्ट है solution, the way the characters solve the problem, कि किस तरह से हम लास्ट में उसका मोरल, उसका सॉल्यूशन, उसका वे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो एक स्टोरी लिखने के लिए उसके करेक्टर्स को, उसकी सेटिंग को, उसके की इवेंट्स को, उसकी प्रॉब्लम्स को और उसके सॉल्यूशन को हमें ध्यान में रखना पड़ता है। चलिए अब इसका फॉर्मेट स्टडी करें कि फॉर्मेट क्या होता है स्टोरी का। Story writing requires a lot of creativity and imagination. किसी भी स्टोरी को लिखने के लिए हमें बहुत क्रिएटिव, बहुत इमेजिनेटिव होना पड़ता है। यदि हम इमेजिनेशन हम नहीं सोच सकते, हम कुछ क्रिएट नहीं कर सकते, तो हम स्टोरी नहीं लिख सकते। Some important points to be kept in mind while writing a story. हमें एक स्टोरी लिखते हुए बहुत सारे पॉइंट्स को ध्यान में रखना पड़ता है। फर्स्ट पॉइंट क्या है? Think of a plot. सबसे पहले हमें एक प्लॉट सोचना पड़ता है, मतलब एक साजिश सोचनी पड़ती है कि हम स्टोरी जो लिख रहे हैं वो हम किस चीज़ के ऊपर लिखेंगे। सबसे पहले हमें ध्यान में रखना पड़ता है कि हमारी स्टोरी का प्लॉट क्या है। Now decide about the characters, फिर हमें उसके करेक्टर्स को डिसाइड करना पड़ता है। गिव ए सुटेबल टाइटल, उसके बाद हमें उसको टाइटल देना पड़ता है, उसको शीर्षक देना पड़ता है कि लोग हमारी स्टोरी को देखते ही समझ जाएं कि हमारी स्टोरी क्या है। Use simple easy to understand language, हमें उसमें सिंपल और ईजी लैंग्वेज यूज़ करनी चाहिए ताकि वो सबको समझ में आ जाए। राइट शॉर्ट सेंटेंसेस, हमें उसमें छोटे छोटे सेंटेंसेस लिखने चाहिए। मेंटेन कोहरेंस, कोहरेंस का मतलब होता है कि जितने भी हमारे सेंटेंस है वह एक दूसरे से रिलेटेड होनी चाहिए। यूँ नहीं होना चाहिए कि एक सेंटेंस तो कहीं और से उठा लिया हमने और दूसरे का पता ही नहीं कि उस स्टोरी से रिलेट करता भी है या नहीं। तो हर एक सेंटेंस एक दूसरे से इंटर रिलेटेड होने चाहिए, कनेक्टेड होने चाहिए। Try to bring out a moral और मैसेज इन द एंड. Last में हम स्टोरी का मोरल, स्टोरी का मैसेज या फिर कोई क्या आइडिया कन्वे करती है हम, हम, हमारी स्टोरी, यह हमें पता होना चाहिए। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमें एक छोटी सी स्टोरी दी गई है, चलिए हम उसे स्टडी करते हैं। In ancient times a king had a boulder placed on a roadways. प्राचीन काल में, एंशिएंट का मतलब होता है पहले समय की बात है ये, पहले समय में एक राजा ने रोडवेज मतलब रोड के ऊपर एक बहुत बड़ी शिलाखंड रख दी थी, बहुत बड़ा पत्थर रख दिया था। बोल्डर का मतलब है शिलाखंड, मतलब बहुत बड़ा पत्थर रख दिया था। ही then hid himself, तब वह छुपकर देखता, मतलब उसने अपने आप को छुपा लिया। And watches to see if anyone would move the boulder out of the way. तब उसने, अ, मतलब वह छिपकर देख रहा था कि क्या कोई भी जाने वाला व्यक्ति रोड पर से इस शिला को, इस, अ, बहुत बड़े पत्थर को हटाएगा। Some of the king's wealthiest merchants and courtiers came by. राजा के कुछ चाहने वाले मर्चेंट्स मतलब व्यापारी जो राजा के लिए काम करते थे, कोर्टियर्स मतलब दरबारी जो उसके दरबार में काम करते थे, वहाँ पर आए। And simply walked around it, और उसके चारों तरफ चक्कर लगाकर चले गए।
Many people loudly blame the king for not keeping the roads clear. बहुत सारे लोगों ने राजा को ऊंची ऊंची आवाज़ में दोष भी दिया कि राजा ने इस रोड को साफ नहीं करा रखा, कितनी बड़ी शिला रोड पर पड़ी है बट राजा को कोई मतलब नहीं है। But none of them did anything about getting the stone out of the way. लेकिन किसी ने भी कुछ काम नहीं किया उस पत्थर को हटाने के लिए, कहाँ पर से, रोड पर से, रास्ते पर से उस पत्थर को हटाने के लिए किसी ने भी कुछ काम नहीं किया। A peasant then came along carrying a load of vegetables. तभी वहाँ से, पीजेंट का मतलब होता है किसान, तभी वहाँ से एक किसान गया, उसने बहुत सारे वेजिटेबल्स का लोड, बहुत सारे वेजिटेबल्स का भार कैरी किया हुआ था। Upon approaching the boulder the peasant laid down his burden. जैसे ही वह शिलाखंड से टकराया उसका भार, उसकी वेजिटेबल्स नीचे गिर गई। And try to push the stone out of the road, और उसने उस रोड मतलब रोड पर से उस स्टोन को, उस शिला को हटाने का प्रयास किया। After much pushing and straining he finally succeed. बहुत ज़्यादा पुश करने के बाद, बहुत ज़्यादा ताकत लगाने के बाद आखिरी में वह सफल हो गया। After the peasant went back to pick up his vegetables he noticed a purse lying in the road where the boulder had been. तब पीजेंट ने दोबारा से अपनी वेजिटेबल्स को उठाया और चलने लगा। तो उसने देखा कि जहाँ पर शिलाखंड पड़ी हुई थी, जहाँ पर वह बहुत बड़ा पत्थर पड़ा हुआ था, वहाँ पर एक पर्स था, रोड पर एक पर्स पड़ा हुआ था जहाँ पर वह शिला थी। The purse contained many gold coins. Purse के अंदर बहुत सारे सोने के सिक्के थे। एंड ए नोट, और एक नोट था जिसमें राजा ने लिखा हुआ था that the gold was for the person who remove the boulder from the roadways, कि यह गोल्ड उस व्यक्ति के लिए है जो रोड पर से इस शिला को हटाएगा। तो स्टूडेंट्स देखा हमने, ये छोटी सी हमारी स्टोरी थी। अब इस स्टोरी के इवेंट्स पढ़ते हैं कि क्या है। सबसे पहले है करेक्टर। इसमें कौन कौन से करेक्टर यूज किए गए हैं? किंग, मर्चेंट, कोर्टियर्स और पीजेंट। सेटिंग, इसकी सेटिंग कहाँ पर की गई है? रोडवे, रोडवेज के ऊपर। प्रॉब्लम क्या आई इसमें कि रोडवेज के ऊपर एक बहुत बड़ी शिलाखंड थी, a boulder placed on the roadway. Solution क्या निकला? Applying a lot of push and strain to get boulder out of the road. Peasant ने बहुत सारी ताकत लगाई, बहुत सारी हिम्मत लगाई उस शोल्डर, उस बोल्डर को रोड पर से हटाने के लिए। की इवेंट्स, इसके की पॉइंट्स क्या हैं? बोल्डर ऑन द रोड, की रोड पर एक शिला पड़ी थी। ब्लेमिंग द किंग, लोग राजा को ब्लेम कर रहे थे। लेट डाउन द बर्डन, और उसका भार नीचे गिर गया था। Push stone out of the road, उसने रोड पर से हटाने के लिए, पत्थर को हटाने के लिए पुश किया, ताकत लगाई। तो स्टूडेंट्स इस तरह से हम किसी भी स्टोरी को लिख सकते हैं, हमें उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ध्यान में रखना चाहिए। तो स्टूडेंट्स ये थी हमारी स्टोरी, ये थी हमारी वर्कशीट का पूरा सॉल्यूशन। उम्मीद है आपको यह वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी यदि आपको कोई डाउट है और कोई क्वेरी है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए, मैं आपके कमेंट्स का जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, have a nice day.